vidiq क्या है ये vidiq? तो भाई हमें यूट्यूब पे वीडियो डालना है, उसमें vidiq का क्या काम है? क्या ऐसे व्यूज़ नहीं आएंगे? मतलब कि टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग जो डाला जाता है वो सब बेकार है? अच्छा बेकार नहीं है, लेकिन सही टाइटल, डिस्क्रिप्शन और टैग हमें लगाना है तो वो vidiq से लगाना होगा। अच्छा वो तो ठीक है, लेकिन इस vidiq को पूरा काम क्या है? पूरा चीज़ पता चलेगा तब तो मालूम चलेगा ना कि यूट्यूब पे सक्सेस कैसे किया जाता है। हाँ तो बताओ भाई, मेरा कैमरा ऑन है, लोग इंतज़ार कर रहे हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौरव और आप आए हैं हमारे छोटे मोटे चैनल पे, जहां मैं यूट्यूब से रिलेटेड ज्ञान देता हूं इनकी तरह।
अभी दोस्तों आप देख सकते हो मेरे हाथ में यहाँ पे तकरीबन दो लाख रुपया आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। ये दो लाख रुपया।
अरे नहीं भाई, इनकी तरह नहीं, इनसे थोड़ा सा अलग, क्योंकि इनकी मानोगे तो इनके हिसाब से तो एआई से रिलेटेड जितने भी कंटेंट डाले जाते हैं वो सब चैनल तो मोनोटाइज ही नहीं होता है। खैर छोड़ो, ये सब बकवास बातें हैं, इनको इनके जगह पे रहने दो। हम चलते हैं कहाँ, vidiq पे, जो कि मेन टॉपिक है। तो हम चलते हैं अब कहाँ, अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे। उससे पहले एक काम आपको बस कर देना है, इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और चलते हैं हम कंप्यूटर स्क्रीन पे। आपको सीधा मैं वीडियो देखो पटक दूंगा। तो हम आ चुके हैं vidiq के ऑफिशियल वेबसाइट पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि साइड में मैंने अपने चैनल को लॉगिन करके रखा हुआ है। और करने के बाद यहाँ पे देखो इतने सारे ऑप्शन मिलते हैं, जो कि पहला है डैशबोर्ड, दूसरा डेली आइडियाज, तीसरा एआई जनरेटर और कीवर्ड्स, ऐसे करके बहुत से ऑप्शन है। तो हम एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले आता है हमारे सामने डैशबोर्ड। डैशबोर्ड में हमें क्या दिखता है कि यहाँ पे हमारे चैनल का स्टेटस दिखता है, ठीक है। यहाँ पे इसको छोड़ दो, कोई ये चीज़ नहीं है। यहाँ पे आपको आइडियाज़ मिलते हैं कि आपको कैसे कैसे वीडियोज़ को बनाना चाहिए और साथ ही में इसकी कंपटीशन कितनी ज़्यादा है ये आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ नीचे में आप देख सकते हो और भी कुछ ऑप्शन है जो कि आपको आगे भी मिल जाएगा। तो हम चलते हैं अब कहाँ, डेली आइडियाज़ पे। डेली आइडियाज़ पे आप जाते हो तो यहाँ पे देखो क्या मिलेगा। डेली आइडियाज़ में आपको पता चलता है कि आपको किस तरीके की वीडियोस बनानी चाहिए, जो कि अभी हमने डैशबोर्ड पे भी देखा था। डैशबोर्ड पे ओवरऑल दिखाता है, तो यहाँ पे हम एक एक स्टेप्स को समझते हैं। पर्सनल आइडियाज आप देख सकते हो कि आपके चैनल से रिलेटेड कौन सा टॉपिक है जिस पे आपको वीडियोस को बनाना चाहिए, यहाँ पे वो सारा टॉपिक आपको देखने को मिल रहा होगा। और साथ ही में इसकी सर्च वॉल्यूम कितनी ज़्यादा है, हाई है कि लो है कि मीडियम है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो कस्टमाइज आइडियाज़ भी है। यहाँ पे आप चाहो तो किसी पर्टिकुलर एक कीवर्ड को लिख के सर्च कर सकते हो कि उस कीवर्ड पे कॉम्पिटिशन कितनी ज़्यादा है, वीडियो बनाना उस पर सही होगा या नहीं होगा। उसके बाद में आते हैं, हम चलते हैं एआई जनरेटर पे। यहाँ पे देखो सेव्ड आइडियाज़ है, अगर आप सेव करके रखते हो तो वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो हम चलते हैं कहाँ, एआई जनरेटर पे। ये देखो बहुत ही कमाल की चीज़ है, ठीक है। कैसे कमाल है, आप जब भी कोई वीडियो को बनाते हो तो आप बस कैमरा स्टार्ट करते हो और बोलना स्टार्ट करते हो, लेकिन एक होता है ना कि एक अच्छे तरीके से वीडियो बनाना, वो कैसे बनेगा यहाँ पे। जैसे कि मैं यहाँ पे अगर लिख लेता हूँ यूट्यूब, यूट्यूब नहीं, मैं लिख लेता हूँ इंग्लिश में यहाँ लिखना होता है तो how to grow on YouTube. अभी मैंने ये लिख लिया how to grow on YouTube, और इसको हम क्या करते हैं जनरेट पे कर देते हैं क्लिक। अब देखो यहाँ पे कितनी कमाल की चीज़ होने वाली है। देखो सबसे पहले हमें क्या मिला, यहाँ पे एक टाइटल मिल गया जिस पे लिखा हुआ है how to grow on YouTube and get more views and subscribers. ये एक टाइटल मिल गया जिसे आप अपने वीडियो में लगा सकते हो। उसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन भी यहाँ पे लिखा हुआ मिल गया, ये सेम डिस्क्रिप्शन आप अपने वीडियोज़ में लिख सकते हो। और साथ ही यहाँ पे देखो नीचे में हैशटैग भी दिए गए हैं, उसके नीचे ही आपको कुछ टैग्स मिल जाते हैं जो कि आपको जब डालोगे किसी को कॉपी करने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पे आपको रियल टेक्स्ट, रियल टैग आपको यहाँ पे मिल जाएगा जो कि आप अगर लगाते हो तो आपके लिए अच्छा होगा। क्योंकि देखो यहाँ पे ये जो दिख रहा है ना 67, मतलब ये टैग अगर आप डालते हो तो 67 नंबर पे आपकी वीडियो आएगी। यहाँ पे फर्स्ट सेकंड नहीं मिलेगा क्योंकि वो बहुत ही हाई वॉल्यूम सर्च। उसके नीचे में आपको थंबनेल का मिल जाता है, थंबनेल बैकग्राउंड जो कि एआई जनरेट करके दे देगा, बट ये कुछ मज़ा नहीं देता है। अब आती है यहाँ पे हुक, कि हुक इसका क्या होने वाला है। तो हुक के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले देख लो हमारे वीडियो का कि वीडियो कैसा होगा। तो यहाँ पे देखो आउटलाइंस, ये है हमारी पूरी वीडियो जिसको ध्यान में रखते हुए आपको वीडियो को बनाना है। यानी कि स्टार्टिंग होता है start with a surprising statistics about YouTube growth on air, मतलब कि ये बता रहा है कि आपको स्टार्ट कैसे करना है ताकि ऑडियंस जो है वो समझ पाए कि हमें कितनी अच्छी वीडियो मिलने वाली है। उसके बाद सेकंड होता है इंट्रोडक्शन, आपको इंट्रोड्यूस करना है अपने टॉपिक को कि यूट्यूब पे ग्रो कैसे किया जाए। उसके बाद प्रेजेंटेशन एंड प्रॉब्लम चैलेंजेस, ये सारी चीज़ों को आप थोड़ा बारीकी से समझोगे ना तो मज़ा आएगा भाई। देखो मैं यहाँ पे जनरेट स्क्रिप्ट पे कर लेता हूँ, तो यहाँ पे देखो वीडियो स्क्रिप्ट तैयार हो रही है और नीचे में वॉइस ओवर भी मिल जाएगा। अगर आप चाहते हो कि आप ये वॉइस आपकी ना हो, चेहरा आपका ना हो, तो वो भी ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो पूरी वीडियो स्क्रिप्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। उसके बाद आपको करना क्या होगा कि अगर आपको इंग्लिश में नहीं समझ आता है तो ट्रांसलेट पे आप जाना, यहाँ पे आप लिख सकते हो ट्रांसलेट इनटू हिंदी, और इसे करने के बाद सारे को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करना और यहाँ पे आपको हिंदी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से आप एक अच्छा वीडियो कैसे बनाया जाता है उसका टोटल चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। फिर आती है बात कीवर्ड्स की, तो कीवर्ड्स में मैं जाता हूँ तो देखो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ये बहुत कमाल की चीज़ है। टॉप कीवर्ड अपॉर्चुनिटी, यहाँ पे आप देखोगे तो पहला है how to convert Facebook account to page, search volume कितना है छः हज़ार पाँच सौ बानवे यहाँ पे पर डे इसमें सर्च होता है। तो इस पे आप चाहो तो वीडियो को बना सकते हो। येलो का मतलब है कि मीडियम कंपटीशन है, ज़्यादा हाई इस पे नहीं है। यहाँ पे आप देख लो कुछ राइजिंग कीवर्ड है जो कि जिसका सर्च वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है, बट ये अगर आपके चैनल से रिलेटेड नहीं है तो इसे आपको छोड़ना पड़ेगा।
फिर यहाँ पे आती है टॉप कीवर्ड अपॉर्चुनिटी। अब देखो यहाँ पे how to convert Facebook account to page, और सर्च वॉल्यूम इसकी इतनी ज़्यादा है और कंपटीशन लो है, तो इसमें ग्रो करना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान होगा। ये जो वेरी हाई दिख रहा है ना, वेरी हाई कंपटीशन, इस पे आपको ज़्यादा वीडियो नहीं बनानी है, आपको बनाना है लो पे और वेरी लो पे और मीडियम पे। इन सारे टॉपिक्स को अगर आप कवर करते हो जिसका कंपटीशन लो, वेरी लो या मीडियम है, तो आपको ग्रो करने में काफ़ी आसानी होगी। Top search top search term for your channel, तो हमारे चैनल पे सबसे ज़्यादा सर्च क्या किया जाता है वो यहाँ पे मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे राइजिंग कीवर्ड, जिसके बारे में मैंने आपको बता ही दिया, तो कीवर्ड में ये मिलता है। उसके बाद ऑप्शन आता है हमारे सामने कॉम्पिटिटर्स का। तो कॉम्पिटिटर में देखो यहाँ पे सबसे पहले आपको ऐड करना पड़ेगा, जो कि मैंने यहाँ पे करके रखा है मनोज। देखो मान लो स्प्रेडिंग ज्ञान यहाँ पे मैंने सर्च कर दिया और इन्हें भी मैं ऐड कर लेता हूँ अपने कॉम्पिटिशन में, तो हमें पता चलेगा कि हम कहाँ पे हैं और वो कहाँ पे हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे मनोज दे का ये ब्लू वाला है, स्प्रेडिंग ज्ञान का रेड वाला और मेरा ग्रीन वाला, जो कि ग्रीन कहीं देखने को भी नहीं मिल रहा है क्योंकि मेरा बहुत ही छोटा सा चैनल है। अब यहाँ पे देख सकते हो आप कि यहाँ पे पूरी डिटेल दिखाई जाएगी कि मनोज दे कितने व्यूज़ लाते हैं, मैं कितना व्यू लाता हूँ और स्प्रेडिंग ज्ञान कितने लेकर आते हैं। टोटल व्यू है मेरा पचास हज़ार और इनका स्प्रेडिंग ज्ञान का टू सिक्सटी थ्री मिलियन, और मनोज दे का भी यहाँ देखने को मिल जाएगा। हाँ, यहाँ पे आठ सौ चौरानवे मिलियन मनोज दे का। तो कंपटीशन में ये पता चलता है कि आप कितने पानी में हो। उसके बाद चलते हैं सब्सक्राइबर पे। तो यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा ये अपग्रेड मांग रहा है, तो इसको हम छोड़ते हैं। ये एसईओ जो है ना, ये बहुत ही तगड़ी चीज़ है, बट यहाँ पे आपको अपग्रेड करना पड़ेगा, ऐसे ही आप नहीं खोल सकते हो। तो इसको हम छोड़ते हैं क्योंकि ये अगर आपको मिल जाता ना भाई, तो ये बहुत ही कमाल की चीज़ है, फिर तो आपको कोई रैंक करने से कोई रोक ही नहीं सकता आपकी वीडियोज़ को। उसके बाद आता है इवेंट। इवेंट भी आपको, इवेंट पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। इवेंट पे सॉरी क्लिक नहीं हो पा रहा है, क्यों भाई, तो छोड़ो। एआई कोच पे हम चलते हैं। यहाँ पे देखो एक होता है ना, एक कोच आपको मिल जाता है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे देखो, यहाँ पे कुछ सर्च करना होगा, उसका आंसर आपको मिल जाएगा एआई के द्वारा। जैसे अगर आप लिखते हो how how do I get more views, मैंने ये इस पर क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे देखो एक ये मेरा जवाब बन के यहाँ पे तैयार है। क्या आया थोड़ा सा आप पढ़ लो। Hey Gaurav, your channel Gaurav Coach 2.0 focus on YouTube tips and tricks. मतलब इसने एनालाइज करके ये भी बता दिया कि मेरा चैनल किस बारे में है और मैं उस पर क्या अपलोड करता हूँ। ठीक है, टारगेटेड ऑडियंस जो है यहाँ पे देखो, एज जो है 25 से 34 तक मेरी टारगेटेड ऑडियंस है। सजेशन कि हमें करना क्या चाहिए अपने चैनल पे, ये सजेशन मिल गया। कंटेंट आइडिया एंड टाइटल कि हमें किस तरीके का टाइटल पे काम करना चाहिए। एंगेजमेंट, एंगेजमेंट कैसे बनेगा। Upload frequency, based on your current data you should aim to upload at least at least once a week, मतलब कि हफ्ते में एक बार कम से कम मुझे अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पे फिर से सजेशंस में आता है कि आप मतलब ये पूरा बताता है वीडियो की लेंथ आपको अराउंड नब्बे सेकेंड की रखनी है, aim to video average view इतना, aim to keep your videos between five to ten minute to maintain views viewer retention. फिर यहाँ पे सजेशन, तो ये दोस्तों आप इसको हिंदी में करके समझ लेना कि ये क्या कह रहा है। vidiq से आपको इतना फ़ायदा होगा ना, अगर आप इसको चलाना सीख जाते हो अगर अच्छे तरीके से, तो फिर भाई ये बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होता है। मैं खुद इसका यूज करके बहुत सारी चीज़ें मैं इसी के द्वारा करता हूँ। अभी अपग्रेड मैंने नहीं किया हुआ है, मैंने एक मीडियम सा प्लान लिया हुआ है, बट मुझे ज़्यादा अपग्रेड करने के लिए ज़्यादा पैसे लगते हैं ना। देखो यहाँ पे एक सौ निन्यानवे डॉलर मंथली, इतना तो बहुत ज़्यादा है, इतना पैसा कहाँ से आएगा, इसलिए मैंने ये नहीं लिया। बाकी आप जितना अफोर्ड कर सकते हो लगा के और चैनल पे अच्छे से काम कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि vidiq को यूज करने का पूरा तरीका क्या है और उससे क्या-क्या फ़ायदे आपको हो सकते हैं, जो कि आपको एक सक्सेसफुल यूट्यूबर बनने में काफ़ी हेल्प मिलती है। दोस्तों मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि जितने भी बड़े-बड़े यूट्यूबर हैं ना, सारे लोगों के फ़ोन में या कंप्यूटर में ये vidiq होता है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ कहीं से ऐसे ही टाइटल डिस्क्रिप्शन टैग लिखने से नहीं होता है। आज के टाइम में, मतलब कि आज अगर ये तारीख है, मान के चलो आज तीस तारीख है, तो तीस तारीख को कौन सी वीडियो हमारी चल सकती है, ज़रूरी नहीं है कि किसी और के चल रहा है तो मेरा चलेगा, कुछ डिफरेंट हो सकता है। तो आज के दिन क्या चलेगा वो चीज़ आपको ट्रेंडिंग टॉपिक वहाँ से उठाना पड़ेगा। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, जब आप चलाने लगोगे तो धीरे-धीरे सीख जाओगे। उसका पेड वर्जन खैर मेरे पास है, आप फ्री में भी उसका यूज़ कर सकते हो, और थोड़ा सा अगर प्रोफेशनल हो जाते हो तो ख़रीद लेना, उससे फ़ायदा ही है, नुकसान नहीं है।